नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS और आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी गुप्ता। बिहार चुनाव भले ही अब खत्म हो गए हैं, लेकिन इस चुनाव में जिसकी सबसे ज्यादा चर्चा हुई वो है आरजेडी नेता तेजस्वी यादव। आरजेडी इस चुनाव में बिहार की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी बनकर उभरी है तो सिर्फ तेजस्वी यादव की वजह से। तेजस्वी यादव ने राघोपुर से जबरदस्त जीत हासिल की है। बिहार में 10 लाख रोजगार के जरिए तेजस्वी यादव ने युवाओं को साधने की कोशिश की और उनकी ये कोशिश कामयाब होती नजर आ रही थी, लेकिन चुनाव के नतीजों ने पूरा पासा ही पलट दिया। चुनाव में महागठबंधन के हारने की वजह कांग्रेस को ठहराया जा रहा है। ऐसे में ये सवाल भी बिहार की फिजाओं में गूंज रहा है कि क्या तेजस्वी यादव ने कांग्रेस को 70 सीटें देकर बड़ी गलती कर दी है। खैर, अब जो भी हो, बिहार में सरकार तो एनडीए की ही बनेगी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कौन है वो शख्स जिसने तेजस्वी को बिहार में इतनी बड़ी जीत दिलाने में या यूं कहें कि लालू की छाया से निकालने में साथ दिया और साथ ही आज बिहार में आरजेडी को एनडीए के बराबर ला खड़ा किया। अक्टूबर 2013 में जब 23 साल के तेजस्वी यादव ने महसूस किया कि क्रिकेट में उनका करियर खत्म हो गया है, तो उन्होंने राजनीति में दूसरी पारी की शुरुआत करने का फैसला लिया। इसमें एक शख्स ने तेजस्वी पर भरपूर विश्वास जताया। तब तेजस्वी ने संजय यादव से मुलाकात की, जो उनसे सिर्फ 5 साल बड़े थे, लेकिन तेजस्वी ने उन्हें पिता समान बताया था। तेजस्वी ने संजय यादव का परिचय देते हुए कहा था, ये मेरे बड़े भाई हैं, अब हम साथ-साथ हैं। 36 साल के संजय यादव जल्द ही लालू परिवार के अंदरूनी सूत्र बन गए। अपने तेज दिमाग और राजनीतिक सूझबूझ के जरिए संजय यादव ने लालू यादव का विश्वास बहुत कस-, कम समय में ही हासिल कर लिया। पिछली बार जब संजय यादव आरजेडी संरक्षक लालू प्रसाद यादव से रांची जेल में मिले थे तो गठबंधन के तौर तरीकों और उम्मीदवार चयन पर खूब चर्चा की थी। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था, मेरी उम्र से ज्यादा चुनाव लड़ने वाले दिग्गज नेता लालू यादव को समझना बहुत मुश्किल है। इसके लिए आपको ठोस तैयारी करनी पड़ती है। अगर आप सामाजिक संयोजनों पर उचित डेटा नहीं रखते हैं तो क्या समझाइएगा। हालांकि लालू जी समझदार हैं। उन्होंने हमसे कहा अब तुम लोग जानो, लेकिन जीत जाएंगे ना। संजय यादव ने एक लाइन में कहा था, निश्चिंत रहिए। एक सूबेदार पिता का इकलौते बेटे संजय यादव मामूली परिवार से आते हैं। उन्होंने हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले के नांगल सरोही के गांव में हिंदी माध्यम स्कूल में पढ़ाई की। उन्होंने बताया, आरजेडी और बिहार में एक बाहरी व्यक्ति होने के नाते मेरा जुड़ाव केवल नेता से है, कोई आत्मीयता, कोई पक्षपात नहीं है। एमबीए ग्रेजुएट संजय यादव ने 2013 तक गुरुग्राम में एक आईटी फर्म में टीम मैनेजर के तौर पर काम किया। आरजेडी से जुड़ने के बाद इन्होंने ही सूचना प्रौद्योगिकी और सोशल मीडिया की दुनिया में पार्टी का परिचय कराया। आरजेडी के संगठन में ईबीसी और एससी एसटी के लिए आरक्षण लागू करने पर जोर दिया। इसके बाद आरजेडी संगठनात्मक पदों में आरक्षण लागू करने वाली देश की पहली राजनीतिक पार्टी बनी।
तेजस्वी यादव की महागठबंधन में मौजूदा स्थिति पिछले कुछ सालों में सभी प्रमुख मुद्दों पर पार्टी का रुख तय करने और डिजिटल प्लेटफॉर्मों पर एक मजबूत उपस्थिति सुनिश्चित करने के पीछे संजय यादव ही हैं। वो तेजस्वी के राजनीतिक सलाहकार के रूप में सेवारत हैं। डिप्टी सीएम के रूप में उनके 18 महीने के सफल कार्यकाल के दौरान संजय यादव ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। जनता से माफी मांगने और पोस्टर पर अपने सीएम माता पिता की छवियों के बिना जाने का सुविचारित फैसला तेजस्वी यादव का था, लेकिन इसके बीच संजय ने बोए थे। संजय यादव बताते हैं, रहनुमाई लालू की अगुवाई तेजस्वी की पोस्टर राजनीतिक परिवर्तन के बारे में था। इसे सुचारू बनाने और दूसरी पंक्ति के नेतृत्व के उद्धव को प्रदर्शित करने के लिए जरूरी भी था। हालाँकि बिहार की राजनीति में 26 जुलाई 2017 को एक बड़ा मोड़ आया। नीतीश कुमार आरजेडी गठबंधन से बाहर चले गए। उसी शाम लालू यादव को कोर्ट में पेश होने के लिए रांची जाना पड़ा। राजभवन में तेजस्वी ने इसका विरोध किया। बिहार की सड़कों पर खूब हंगामा हुआ। चार साल में चार सरकार। सीएम नीतीश कुमार के पोस्टर और बैनर लहराए गए। इसी समय विपक्ष नेता के रूप में राज्य विधानसभा में तेजस्वी का भाषण और उनके पिता की तुलना में एक अलग दृष्टिकोण रखने वाले व्यक्ति के रूप में उनकी सामरिक स्थिति मजबूत हुई। इस बार के चुनाव में तेजस्वी यादव ने युवा वोटर्स को लुभाने की भरपूर कोशिश की। 10 लाख नौकरियां देने के वादे को लेकर भी अच्छा खासा रिसर्च किया गया था। ये भी संजय यादव के दिमाग की उपज थी। नीतीश कुमार के खिलाफ एक जादू की तरह काम करने वाली टैगलाइन भी इसी संजय यादव ने हरियाणा में रहकर गढ़ी थी। तेजस्वी यादव ने हर रैली में दोहराया था कि नीतीश कुमार थक गए हैं। उन्हें एक ऐसे राजनेता की तरह चित्रित किया गया जिसके पास राज्य के लिए कोई विजन नहीं है। तेजस्वी यादव के हर इलाके में जनसभा की योजना और पैदल घूमने की रणनीति भी संजय यादव ने ही बनाई थी। उन्होंने एक ही दिन में 19 रैलियों का रिकॉर्ड बनाया। औसतन प्रतिदिन साढ़े बारह रैलियों को संबोधित किया। ये सब संजय ने ही सुनिश्चित किया था। हालाँकि पूरे चुनाव प्रचार में उन्होंने खुद को कार्यालय तक ही सीमित रखा, कहीं भी तेजस्वी यादव के साथ नहीं दिखे। लेकिन इस दौरान रिसर्च वर्क, वोटिंग ट्रेंड्स पर नजर बनाए रखी। हर निर्वाचन क्षेत्र में 100 कमजोर और मजबूत बूथों की लिस्ट डेटा मूल्यांकन के माध्यम से चार्ट की गई थी। चुनाव से पहले उम्मीदवारों को सामाजिक संरचना महीनों पहले दे दी गई थी। संजय और तेजस्वी दोनों इस तथ्य को स्वीकार करते हैं कि युवा नेता और उनके पिता के बीच एक पीढ़ी का अंतर है। ऐसे में अगर सरकार बनी तो वो पार्टी के पुराने सिद्धांतों पर काम नहीं करेगी। तेजस्वी के साथ अपने समीकरण को बढ़ाते हुए संजय यादव ने कहा था, नेतृत्व में विश्वास है और मुझे तेजस्वी राजनीति का एक अच्छा छात्र लगता है। वो जल्दी सीखते हैं, हमारा गहरा विश्वास है, इसे हम लागू करना चाहते हैं। आज के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया से जुड़ी ताजा तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए SPN9NEWS के साथ। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल SPN9NEWS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए।